आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
अगर हम यहाँ देखें तो हमारा क्वेश्चन हमें कह रहा है the symbiotic nitrogen fixing bacteria present in root nodules of legumes belong to genus, कि जो हमारा symbiotic नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है जो रूट नोड्यूल्स में प्रेजेंट होता है वो किस जीनस का होता है। तो अगर हम देखें तो हमारे कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं वो हमारे नाइट्रोजन को फिक्स कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास प्रेजेंट होता है N I F gene. N I F gene का मतलब होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन जीन। और जो हमारे बैक्टीरिया हैं वो हमारे कुछ रहते हैं सिम्बायोसिस में प्लांट्स के साथ में। सिम्बायोसिस का हमारा सिम्बायोसिस हमारी एक तरह की वे ऑफ लिविंग होती है जिसमें हमारे दो ऑर्गेनिज्म एक दूसरे के साथ रहते हैं और एक दूसरे को बेनिफिट पहुंचाते हैं। अगर हम देखें तो हमारे जो बैक्टीरिया होते हैं वो लेग्यूम प्लांट के रूट नोड्यूल्स के साथ सिम्बायोसिस में रहते हैं, जिससे कि क्या होता है वो हमारे प्लांट से न्यूट्रिशन लेते हैं ताकि वो अपने आप को ग्रो कर सकें और इन रिटर्न वो क्या करते हैं, वो जो एयर में प्रेजेंट नाइट्रोजन होता है उसे फिक्स करते हैं सॉइल में, जिससे कि सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ती है और जो हमारा प्लांट होता है वो उस नाइट्रोजन को अपटेक कर पाता है। तो अगर हम देखें तो जो हमारा बैक्टीरिया होता है जो सिम्बायोसिस में हमारे रहता है प्लांट के साथ में, वो है हमारा, वो हमारा बिलोंग करता है जीनस राइजोबियम से। राइजोबियम स्पीशी के जितने जीनस के जो हमारे बैक्टीरिया होते हैं वो सिम्बायोसिस में रहते हैं हमारे प्लांट के साथ में। तो अगर हम देखें हमारे ऑप्शन में से तो हमें पता चलता है हमारा जो ऑप्शन सी है वो राइजोबियम है। तो हम कह सकते हैं इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।